बाबा साहेब की अध्यक्षता में संविधान ही नहीं होता तो अब तक मैं यहाँ आपके सामने बोल नहीं पाता और किसान यहाँ खड़ा नहीं हो पाता। हमारे पास संविधान 2018 में हमने संविधान सम्मान यात्रा निकाली और मैं एक बात कहना चाहता हूँ जो आपने सवाल किया, 2013 में कानून बना आजादी के छियासठ,
सरकारी स्कूलों में जो पढ़ने वाला बच्चा है वो निम्न तबके का है, मध्यम वर्ग का है, तो उसकी शिक्षा को देखते हुए क्या लगता है कि उसका भविष्य कहीं ना कहीं। नमस्कार, आज हम दिल्ली के गाजीपुरबोर्डर पर और जैसे कि आप सभी देख रहे हैं कि किसान आंदोलन को लगातार चार महीने पूरे हो चुके हैं और जिस तरह से किसान आंदोलन मजबूती के साथ में डटा हुआ है, उसी तरह से सरकार भी आज अपनी नाक को झुकाने का नाम नहीं ले रही है। जिस तरह से तीन काले कानून सरकार लेकर आई, आज भी सरकार वहीं पर डटी हुई है।
जैसे हम सब लोग भी तीन काले कानून के खिलाफ संघर्ष कर रहे हैं, इस संघर्ष को, इस विरोध को उर्दू में जिहाद कहा जाता है। लेकिन मैं ये कह रहा हूं उसकी नीयत ठीक नहीं थी, उसकी भाषा सही नहीं थी। ये जानबूझ करके देश में ऐसे समय एस सी, एस टी और ओबीसी का अधिकार छीन रहा हो तो ध्यान भटकाने के लिए कहीं आप मुसलमान का एजेंडा खड़ा कर दो, कहीं किसान नेता का पर जानलेवा हमला कर दो। लेकिन मैं बधाई देना चाहता हूं हमारे किसान योद्धाओं को कि rakesh tikait उनके साथ में सब लोग सहयोग में हैं, वो सुरक्षित हैं। मैं आपके माध्यम से एक बात कहना चाहता हूं, यदि rakesh tikait पर जानलेवा हमले के बाद आरएसएस मोहन भागवत के बाप की ताकत नहीं है कि rakesh tikait को भयभीत कर दे। rakesh tikait जानलेवा हमले के बाद भी उसी गर्जना के साथ में किसान पंचायतों में डट के खड़े हो रहे हैं जैसे हमले से पहले हो रहे थे। हमारे किसान आंदोलन को भी आरएसएस के बाप की ताकत नहीं है कुचलने की। हजारों की संख्या में किसान आज एकजुट हुए गाजीपुरबोर्डर में। ये बात मैं इसलिए कहना चाह रहा हूं कि इस समय फसलें हैं, जिस दिन उत्तर प्रदेश में किसान के खेत में बुआई के बाद अंकुर शुरू होता है, तब से लेकर के फसल को समेटने तक फसलों को बचाना पड़ता है। किसान को 24 घंटे चौकीदारी करनी पड़ती है और जो चौकीदारी नहीं करता है उसकी फसल को योगी मोदी की माँ गौ माता और इनके बाप सांड आके नष्ट कर देते हैं। तो इनके माँ बाप से फसलों को बचाने के लिए उत्तर प्रदेश के किसानों को 24 घंटे चौकीदारी करनी पड़ती है। अपने खेत खलिहान को छोड़ करके, फसलों को छोड़ करके किसान यहाँ पर पहुंचे हैं ये बताने के लिए। तो अभी इस कोरोना काल में आंदोलन में एक सौ छियानबे करोड़ पचास लाख का नुकसान उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश के किसानों को सिर्फ गेहूं बेचने पर न्यूनतम समर्थन मूल्य न मिलने पर हो चुका है। तो ये तीन काले कानून हटाना, न्यूनतम समर्थन मूल्य की गारंटी पर खरीद का कानून बनाना और देश को कोरोना से बचाने के लिए मोदी सरकार को भंग करे, लोकसभा का चुनाव का ऐलान करेंगे तो चुनाव का प्रचार होगा, कोरोना भाग जाएगा। और दूसरा तरीका है, पूरे भारत के लोग अपने अपने गांव में किसान पंचायत करें एकजुट होकर के और अपने अपने गांव से एक मुट्ठी अनाज लेकर के गाजीपुर, टिकरी बॉर्डर, शाहजहांपुर, जहां जहां हमारे धरने चल रहे हैं, सिंघु बॉर्डर, वहां पहुंचे, कोरोना इनके गांव से भी, जिले से भी, राज्य से और देश से भाग जाएगा, ये गारंटी मैं लेता हूं।
जी भूपेंद्र रावत जी, लगातार हम टीवी पर एक विज्ञापन देखते हैं कि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया, लेकिन हम देख रहे हैं कि इस समय पूरे भारत देश में खासकर जो विद्यालय है जहां पर एक बच्चा शिक्षा लेता है और उसका भविष्य सुनिश्चित किया जाता है, आज वही बंद है, शिक्षा नहीं दी जा रही है। लेकिन वही चुनावों के दौर हम देख रहे हैं कि सरकारें लगातार बड़ी बड़ी रैलियां कर रही हैं और जब शिक्षा की बात आती है तो वो ये कहकर पेरेंट्स को या स्टूडेंट को सांत्वना दे दी जाती है कि देश में कोरोना फैल रहा है, कहीं महामारी ज़्यादा ना हो जाए, इसलिए शिक्षा को ऑनलाइन सिस्टम किया। लेकिन जो सरकारी शिक्षा है उसकी हम बात करें, क्योंकि जो प्राइवेट शिक्षा है वो तो लगातार आज भी ऑनलाइन मिल रही है, लेकिन सरकारी स्कूलों में जो पढ़ने वाला बच्चा है वो निम्न तबके का है, मध्यम वर्ग का है, तो उसकी शिक्षा को देखते हुए क्या लगता है कि उसका भविष्य कहीं ना कहीं अंधकार में नहीं है?
देखिए, ये जो आपने कहा, फिर मैं दोबारा से कहना चाहता हूं, अगर कोरोना है, एलन मस्क एक अमेरिकी धनवान है, तब नवंबर में 13 नवंबर को वो दुनिया में 5वें नंबर के धनवान थे, अभी दूसरे नंबर पर पहुंच गए। एलन मस्क ने अपना 4 बार एक दिन में कोरोना टेस्ट कराया Neelam, 2 बार कोरोना पॉजिटिव और 2 बार कोरोना नेगेटिव आया। मैं भूपेंद्र रावत दावा करता हूं, मेरे सामने नरेंद्र मोदी की पूरा मंत्रिमंडल अपना 4 बार एक दिन में कोरोना टेस्ट कराए और इनके मुख्यमंत्री और भाजपा के कार्यकर्ता, अगर इन्हें कोरोना ना आए तो चौरा में मेरी नाक काट देना, चौरा में मैं नाक कटवा दूंगा अपनी। हम कह रहे हैं कि एलन मस्क की जांच करने वाली एक ही कंपनी की टेस्ट किट, एक ही हॉस्पिटल की नर्सें और एक ही व्यक्ति का टेस्ट हुआ, 4 बार में 2 बार कोरोना पॉजिटिव और 2 बार कोरोना नेगेटिव आया। मैं एक बात कहना चाहता हूं, संसार में कोरोना की उत्पत्ति क्यों हुई? अमेरिका में कुछ डेमोक्रेटिक लोगों ने Neelam ये बात कही थी कि मूलभूत सुविधाएं जो हैं इनका सरकारीकरण होना चाहिए। और मैं दावे के साथ मैं कह रहा हूं, जिस दिन अमेरिका में ये बात की सुगबुगाहट शुरू हुई, देश और दुनिया की कंपनियों ने तय किया कि तुम हमारे जो काम हैं इनका सरकारीकरण क्या करोगे, हम तो एक ऐसा जो कौवा कान लेके वाला एक ऐसा रोग बता देंगे दुनिया में कि जिससे सरकार भी कंगाल हो जाएंगी, देश भी कंगाल हो जाएंगे, तो कंपनियों को कैसी सरकार चलाएंगी। हमारे देश की रेल, उदाहरण दे रहा हूं, उदाहरण, ये जिस स्टेशन पर चाय बेचने का दावा मोदी करता था कि मेरे बाप ने चाय बेची, वहां स्टेशन था ही नहीं। झूठ बोलने का माहिर आदमी ये कहता है मैंने डिग्री ली, इसने किसको कितने डिग्री दी, किसने किसका डिग्री ली पता नहीं है, किसको चाय दी, किसने चाय पी, किसको मालूम नहीं, पर झूठ बोलने में माहिर। 14,445 रेलें फेरा लगाती थी, कोरोना के नाम पर बंद रखा। Neelam, मैं छोटा उदाहरण दे रहा हूं, 15,90,000 हॉकर्स जो वहां काम करते हैं, दुकान चलाते थे, उन लोगों के परिवार भुखमरी के कगार पर चले गए। ये पांच राज्यों का चुनाव उनके लिए वरदान साबित हो रहा है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को कार्यकर्ता भीड़ दिखाने के लिए मध्य प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा और बाकी राज्यों के आरएसएस के कार्यकर्ताओं को तमिलनाडु, पांडुचेरी और क्या कहते हैं आ, केरल और असम और पश्चिम बंगाल पहुंचाने के लिए रेल व्यवस्था शुरू कराई गई। मैं दावे के साथ में और कोई ध्येय इनका नहीं था। तो पंद्रह चौदह हजार पाँच सौ रेलें जो फेरे लगाती थी उनको। और आखिरी बात मैं कहना चाहता हूँ, क्या देश प्रेम है इनका? हमारे देश का नरेंद्र मोदी की सरकार रेल की पटरियां बेच रही है, ये बिजली के ग्रिड बेच रहा है, पाइपलाइन बेच रहा है गैस की और पेट्रोल की और डीजल की। और बीस रुपए लीटर का पेट्रोल और डीजल हमारे किसानों को अस्सी रुपए से सौ रुपए में बेच रहा है। तीन सौ का सिलेंडर ये हमारा जेब कतरा नौ सौ रुपए का बेच रहा है। न्यूनतम जो जमा था बैंकों में हमारे देश के गरीबों का, उनकी न्यूनतम जमा पूंजी को जब्त करके पच्चीस हजार करोड़ ज्यादा लोग उनके पैसे लूट चुका है। अब तो हमारे देश में मैं ये कह रहा हूँ कुछ बच नहीं रहा है। और आज की तारीख में देखो तीन सौ से ज़्यादा किसान शहादत दे चुके हैं। और मैं बड़ी बात फिर कहना चाहता हूँ, इतना बड़ा आंदोलन अहिंसक और दुनिया में बलिदानी आंदोलन कि पिछले चार महीने से तीन सौ किसानों की शहादत हो चुकी है और जिनके परिवारों की शहादत हुई उनके परिवार की बेवा और उनके बेटे और बेटे और बहुएं भी आंदोलन में शिरकत करने के लिए आती हैं। ऐसा बलिदानी जैसे अशफाकुल्ला खान और शहीद आजम भगत सिंह की तरह। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ, ये ताकत है आंदोलन की। आपके माध्यम से एक बात कहना चाहता हूँ, इनके बाप की ताकत नहीं है rakesh tikait या बाकी किसान नेता पर हमला करके हमारे किसान नेताओं को डरा सकें, आंदोलन को कुचला सकें। जब तक हमारे यहाँ तीन काले कानून वापस नहीं हो जाते और न्यूनतम समर्थन मूल्य की गारंटी का कानून नहीं बन जाता है। और मैं अपील करता हूँ देश में एससी, एसटी और ओबीसी से आप खड़े हो जाओ सरकारी संस्थानों को बचाने के लिए। और जो देश के हमारे बेरोजगार युवा हैं जो रोजगार की बात कर रहे हैं, जब सरकारी संस्थान नहीं बचेगा आपको रोजगार कैसे मिलेगा? आप सब लोगों को भी एकजुट होना चाहिए। और मैं फिर कहना चाहता हूँ आपको एकजुटता के लिए बहुत जरूरी इस समय है। पश्चिम बंगाल, असम, पांडुचेरी, तमिलनाडु और केरल के चुनाव में इन देश के साथ गद्दारी और देश को बेचने वाले गद्दारों को इनकी इनकी इनके बक्से खाली करवा करके आप ईवीएम में भेजें, ये अपील मैं आपसे करता हूँ।
आप भूपेंद्र राव जी, जाते जाते आखिरी सवाल लेना चाहूंगी कि डॉक्टर अंबेडकर का संविधान और आज किसानों का ये आंदोलन किस तरह से देख पा रहे हैं इन दोनों को?
किस तरीके से? अरे बाबा साहेब की अध्यक्षता में और संविधान ही नहीं होता तो अब तक मैं यहाँ आपके सामने बोल नहीं पाता और किसान यहाँ खड़ा नहीं हो पाता। हमारे पास संविधान दो हज़ार अठारह में हमने संविधान सम्मान यात्रा निकाली। और मैं एक बात कहना चाहता हूँ जो आपने सवाल किया, दो हज़ार तेरह में कानून बना आज़ादी के छियासठ वर्ष बाद भूमि अधिग्रहण के लिए उचित मुआवजे का अधिकार, उसका नाम बता रहा हूँ, उस जाहिल को तो मालूम भी नहीं होगा।
फर्जी डिग्री वाले को उचित मुआवजे का अधिकार, पारदर्शी तरीके से भूमि अधिग्रहण, पुनर्वास, पुनर्स्थापना और उचित मुआवजे का को लेकर के जो 2013 का कानून बना, उस कानून को ये सरकार ने बदली करने के लिए, आपको बताता हूं, तब के ग्रामीण विकास मंत्री गोपीनाथ मुंडे की हत्या करवाई थी। मैं दावे से कह रहा हूं, मैं ये कहना चाह रहा हूं, उस कानून को बचाने के लिए हम लोगों ने अध्यादेश के खिलाफ 3 बार धरना प्रदर्शन किया। काश अगर किसान खड़े हो गए होते तो नोटबंदी में 500 और 1000 रुपए बचाने के लिए कतार में लगा हमारा मजदूर और किसान की जान नहीं जाती, 200 ज़्यादा मरे हैं। हमारे देश में टैक्स पद्धति बदल करके देश का उद्योग और व्यापार चौपट नहीं होता और आज हमारा किसान यूं सड़क पर नहीं होता, देश का भूगोल भी नहीं बदलता। इसने कहा था मैं लाल आंख दिखाऊंगा, चीन हमारे देश पर कब्जा करके हमारे देश के अंदर जवानों की हत्या कर चुका है। और आज़ादी के 7 वर्ष बाद, दशक बाद पहली बार हुआ कि गुलाम कश्मीर को पाकिस्तान ने राज्य का दर्जा दे करके वहाँ सरकार का गठन कर दिया। अब आप समझ लीजिएगा, और चीन हमारे देश को ख़त्म करने के लिए ये जो ब्रह्मपुत्र है उसमें बहुत बड़ा बांध बनाने वाला मेरे देशवासियों, इसने कहा था मैं लाल आंख दिखाऊंगा, इस कायर और देश के गद्दार ने उसे झूला झुलाया और उसको तैयार कर दिया। वो एक बड़ा पानी का बम बनाने वाला है ब्रह्मपुत्र पर, उससे देश का नक्शा शायद गायब भी कर देगा। ये स्थिति हमारे देश के अंदर हो गई है। तो देश का भूगोल नहीं बच रहा है, देश की बेटियां नहीं बच रही हैं, देश के सरकारी संस्थान नहीं बच रहे, देश के किसान नहीं बच रहे, देश का भाईचारा नहीं बच रहा, देश का इंसान नहीं बच रहा है। इस सबको बचाने के लिए हमको एकजुट होना पड़ेगा। मैं।
जी, तो ये थे हमारे साथ में भूपेंद्र रावत जी, जिन्होंने अवगत कराया, चाहे वो अलवर की घटना हो या रोहतक की घटना हो या जिस तरह से सरकार नई नई नीतियां लेकर आ रही है इस देश की जनता के खिलाफ। तो जुड़े रहिएगा हमारे साथ में, लगातार पल पल की खबर आपको दिखाते रहेंगे बहुजन मीडिया के साथ। अपना चैनल, आपका चैनल, समाज का चैनल, देश का चैनल NB NEWS 24x7 को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा इसकी वीडियो को शेयर करें ताकि हर खबर को मैं आप तक आसानी से पहुंचा सकूं।